Friends, very good morning to all of you and welcome. दोस्तों, Bihar B.Ed काउंसलिंग प्रक्रिया स्टार्ट है, जहां पर दो दिन का एक्स्ट्रा टाइम दिया गया कॉलेज चॉइस और रीसेट करने का, जिसके कारण से अब कॉलेज अलॉटमेंट की पहली सूची 28 अक्टूबर को जारी होने जा रही है, जो कि ये पहले 21 अक्टूबर को ही जारी होने वाली थी, लेकिन अब ये एक सप्ताह आगे विस्तारित कर दिया गया है। साथ ही साथ पहले चरण में नामांकन प्रक्रिया जो होगी वो 28 नवंबर तक चलेगी। तो आप सभी अपना डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए, जाति, आवासीय और आय, ये बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने करंट वाला ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो जाति, आवासीय और आय के लिए आवेदन कर दीजिए, जिससे कि आप सभी को काउंसलिंग में किसी भी तरह की परेशानी नहीं हो। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं विस्तार से इस न्यूज़ को। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले Like जरूर कर दीजिएगा। नए साथी नए मेहमान हैं तो चैनल को Subscribe भी जरूर कर लीजिए इस तरह से अपडेट रहने के लिए। लिए सबसे पहले आप अपने किसी भी गूगल ब्राउज़र में आ जाइए, यहाँ पर सर्च कीजिए Kosi study dot com. नीचे आएंगे तो आप सभी को एक अपडेट मिलेगा, Bihar BEd admission check your college allotted list. इस तरह से आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप सभी को कॉलेज अलॉटमेंट की पहली सूची जो जारी की जाएगी वो 28 अक्टूबर को जारी की जाएगी। उसके बाद आप सभी को अपना आंशिक फी पेमेंट करना होगा, तो वो सारी जानकारी आप सभी को यहाँ पर एक साथ मिल जाएगा। साथ ही साथ दो दिन पहले अपडेट किया गया था कि आप सभी अपने कॉलेज की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा करें, जिससे कि आप सभी को पहले राउंड में ही कॉलेज अलॉट हो जाए। अगर आप यहाँ पर विस्तार से देखेंगे तो कॉलेज का जो नया काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया गया है, तो आप सभी को 28 अक्टूबर को कॉलेज अलॉटमेंट की पहली सूची जारी की जाएगी। इसके बाद आप सभी पेमेंट करेंगे। अगर आप कॉलेज से सहमत होंगे तो 28 अक्टूबर से 5 नवंबर तक आप सभी आंशिक फी तीन हज़ार रुपया फी पेमेंट करेंगे। साथ ही साथ कॉलेज जो आप सभी को फाइनली रूप से डिस्प्ले किया जाएगा तो ये जो है 6 नवंबर को जारी किया जाएगा। इसके बाद आप सभी को जो कॉलेज के लिए आपने फ़ी पेमेंट किया है उसके लिए काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा वो आप सभी को 9 नवंबर से 12 नवंबर तक, साथ ही साथ 23 नवंबर से 25 नवंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे। इसके बाद आप सभी को फॉरवर्ड कर दिया जाएगा आपके अपने महाविद्यालय में जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसमें आपको एडमिशन लेने के लिए एक स्लिप जो है जनरेट होगा वेबसाइट पर, उसको डाउनलोड करते हुए 28 नवंबर को आप सभी को जो है वो स्लिप भी जारी कर दिया जाएगा। तो 28 नवंबर तक आप सभी नामांकन भी ले लेंगे। तो इस तरह से आप सभी की पहली सूची की नामांकन प्रक्रिया 28 नवंबर तक चलेगी। साथ ही साथ अगर सीट खाली रह जाती है तो काउंसलिंग की दूसरी प्रक्रिया जो कॉलेज अलॉट होगा वो 1 दिसंबर को जारी किया जाएगा। उसके बाद 1 दिसंबर से यहाँ पर 31 दिसंबर तक आप सभी का स्पॉट राउंड तक चलेगा। स्पॉट राउंड की प्रक्रिया जो है 25 दिसंबर से वैसे स्टार्ट होने वाली है। तो आगे हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। साथ ही साथ आपको इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा इसकी भी जानकारी आपको इसी वेबसाइट पर मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप जो है वेबसाइट पर विजिट करना चाहेंगे तो यहाँ पर आप सभी को इम्पोर्टेंट लिंक भी मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो है आज का प्रभात खबर आर्टिकल है, 28 को जारी होगा कॉलेज अलॉटमेंट की पहली सूची। यहाँ पर भी सेम वही बातें हैं, रेगुलर मोड के लिए 28 अक्टूबर को सूची जारी की जाएगी। इसके बाद आंशिक फी तीन हज़ार रुपया फी पेमेंट करेंगे। इसके बाद अंतिम सूची फाइनल रूप से जारी की जाएगी 6 नवंबर को, जो कॉलेज आपको आवंटित होगा। इसके बाद आप सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे 9 नवंबर से 12 नवंबर तक, साथ ही साथ 23 नवंबर से 25 नवंबर तक। इसके बाद आप सभी को फाइनल जो है एडमिशन स्लिप मिलेगा जो जनरेट होगा आप सभी को अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर। उसको डाउनलोड करते हुए आप सभी जो है कॉलेज में जाकर के अपना नामांकन करवाएंगे। तो 28 नवंबर को बीएड महाविद्यालयों में उस तिथि तक नामांकित छात्रों की सूची अपलोड कर दी जाएगी। तो 28 नवंबर तक जो है लास्ट रूप से फाइनल सूची जारी की जाएगी कौन-कौन से स्टूडेंट का नामांकन हो चुका है। इसके बाद आप सभी कंफर्म हो जाएंगे कि आपका नामांकन हो चुका है। इसके बाद आप सभी का 1 दिसंबर से पुनः जो है दूसरी सूची जारी की जाएगी जो कि आप सभी का 25 दिसंबर तक चलेगी। उसके बाद 25 दिसंबर से 25 दिसंबर से आप सभी का 30 दिसंबर तक स्पॉट एडमिशन भी चलेगा। तो आगे की वीडियो में हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। साथ ही साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, जाति आवासीय आय करंट वाला तो बनवा ही लीजिए, साथ ही साथ और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा इसकी जानकारी आप सभी को नीचे दिए गए वीडियो के लिंक में मिल जाएगा। आप सभी डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कीजिए और अपने डॉक्यूमेंट्स को अपडेट जरूर कर लीजिए। तो आगे की वीडियो में हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।